इस अब CBI वालों ने अर्विन केज्रिवाल और आम आदमी पार्टी के नेताओं को कहा इस प्रकार से अर्विन केज्रिवाल जी ने आज देश को बरगलाया है अगर सही वाइने में कहा जाए तो ये अर्विन केज्रिवाल जी की आम आदमी पार्टी का जो ड्रामा चल रहा है और याद करिए हर बड़े भरस्टाचारी नेता के गिरफतारी से पहले इसी प्रकार का ओपरेशन ड्रामा चलता है सतेंद्र जैन जी जब गिरफतार होने वाले थे बरस्टाचार में आकंठ डूबे वे थे सतेंद्र जैन कोई जानता था जब उनकी जांच चल रही थी तो ठीक इसी प्रकार की प्रक्रिया आम आद्मी पार्टी कर रही थी ठीक इसी प्रकार का भाशन अर्विन केज्रिवाल दे रहे थे वो कह रहे थे सतेंद्र जैन तो राजा हरिश्चंद्र है इनको तो पद्मवीभूशन मिलना चाहिए इनसे जादा कटर इमांदार तो कोई मंत्री है नहीं ये CBI ये ED ये तो गल्त काम कर रहे है सतेंद्र जैन is the best minister this is what अर्विन केज्रिवाल was saying मगर सतेंद्र जैन गिरफतार हुए और आज चार महीने हो चुके हैं four months उनको बेल नहीं मिला है कोट से क्यों नहीं मिला है ये जो भाषन अर्विन केज्रिवाल जी करते हैं विधान सभा में खड़े होकर अगर उस भाषन में तत्य होता तो अभी तक तो सतेंद्र जैन जी को कितनी बार बेल हो चुका होता merits नहीं है argument में merits नहीं है और corruption किया है इसलिए सतेंद्र जैन जी को बेल नहीं मिल रहा है उस समय भी अर्विन केज्रिवाल जी कह रहे थे सतेंद्र जैन जी के locker से तो कुछ नहीं मिला जुन जुना मिला है उनके locker से locker से जुन जुना मिलता है मगर बेल नहीं मिलता है यह सारी बाते अर्विन केज्रिवाल जी जाके court में कहें कि हम कितने कट्टर इमांदार हैं यह ED और CBI वाले नाहक ही raid कर रहे हैं उसके बावजूत उन्हें बेल नहीं मिल रहा है This speaks volumes यह बहुत कुछ कहता है कि सतेंद्र जेन को बेल नहीं मिल रहा है जितेंद्र तोमर इनके कानून के मंत्री थे आज डिगरी के विशय में किसकी डिगरी फरजी है इसके डिगरी अच्छे हैं कौन बहुत पड़े लिके हैं और कौन अनपड़ हैं इसके विशय में अर्विन केजरिवाल जी भाषन कर रहे थे जब जितेंद्र तोमर जी गिरफतार होने वाले थे उनके डिगरी को लेकर संसय चल रहा था तो इसी प्रकार से भाषन सदन में खड़े होकर अर्विन केजरिवाल जी ने कहा था कि पूरे विश्व में सबसे असानिक की कोशिश कर रहे हैं हम तो ऐसे हैं जी हम तो वैसे उसके बाद जितेंद्र तोमर की गिरफ्तारी हो गई उनकी डिग्री फरजी पाई गई बिहार में भी जाकर पुलीस ने जांच परताल किया डिग्री वॉस फेक जितेंद्र तोमर दुबारा मंत्री नहीं बने मंत्री मंदल से निकाल दिये गए संदीप कुमार इनका एक और मंत्री था वो किस प्रकार से आज अर्विन के जिवाल नारी सम्मान की विशे में प्रवचन कर रहे थे और ये संदीप कुमार राशन मंत्री किस प्रकार से नारी सम्मान करते हुए रंगे हाथ पकड़े गएते ये हम सबने वीडियो और स्ट्रिंग ओपरेशन के माध्यम से देखे थे उस समय भी इसी प्रकार का भाशन इनके नेता कर रहे थे और आज संदीप कुमार जी को बरखास्त किया गया है क्योंकि जो आरोप हमने लगाये थे उसमें मेरिट्स थे उसमें दम था और जो बचाव अर्विन के जीवाल जी और आर्मागनी पाटी कर रही थी उसमें कोई दम नहीं था असीम अहमद खान इनके एक और मंत्री थे वह भी बरखास्त हुए भ्रस्टाचार के आरोप में बरखास्त हुए वो रंगे हात भ्रस्टाचार करते हुए पकड़े गए थे पंजाब में सरकार बने हुए दस दिन नहीं हुए थे दस दिन के अंदर इनको अपने स्वास्त मंत्री को बरकास्त करना पड़ा अर्विन के जिवाल जी आज क्या कह रहे थे वो कह रहे थे कि 3000-4000 वर्ष का मानव इतिहास 3000-4000 वर्ष के पूरे विश्व के मानव इतिहास में सबसे ज़्यादा प्रताड़ना आम आदमी पार्टी पे हुई है अर्विन जी गलत 3000-4000 वर्ष की ये जो मानव इतिहास है उस मानव इतिहास में सबसे बड़ी यूटन पल्टू पार्टी कोई है तो ये अर्विन के जिवाल जी आपकी पार्टी कटर इमानदार पार्टी बनेंगे ये कहके निकलने वाले चंद हफ्तों के अंदर किस प्रकार से कटर भस्ताचारी बन गए इसका अगर जीता जागता उदाहरन पूरे विश्व के 3-4000 वर्ष के मानव इतिहास में देखना है तो वो अर्विन के जिवाल जी की आम आदमी पाटी है आए और तो और आप हमारी बातों पपे विश्वास मत करिए जिनके उंगली पकड़ करके अर्विन के जिवाल जी बढ़े हुए थे विएसे अनना हजारे जी ने चित्टी लिका औरविन के जिवाल जी के नियत पर उनके इंटन्शनज पर सवाल खड़े किये हैं अन्ना हजारे में अर्विन जी आपने बहुत लंबा भाशन दिया जनता भी हर दिन देख रही है PC, Counter PC, Press वारता, Counter Press वारता हम बहुत कुछ बोलते हैं आप बहुत कुछ बोलते हैं मगर जो हम प्रशन पूछ रहे हैं उसका उत्तर आप नहीं देते हैं अर्विन जी, Day One से जो हमारे प्रशन थे आज भी वही प्रशन है प्रशन दिल्ली के आभकारी नीती को लेकर प्रशन दिल्ली के शराब नीती को लेकर थे क्या प्रशन थे अर्विन जी प्रशन नंबर एक जो भारतिय जंता पार्टी पहले दिन से पूछ रही कि क्या ये सत्य नहीं है कि रवी धवन जो उस समय एक्साइज कमिशनर थे उनके तत्वावधान में एक कमीटी गटित हुई उस कमीटी ने कहा कि अबकारी नीती में एक्साइज पॉलिसी में होल सेल का काम सरकार के पास होना चाहिए और रिटेल का काम लोटरी के माध्यम से इंडिवीज्वल को देना चाहिए और कमपनी को नहीं देना चाहिए मगर अर्विंद केजरिवाल जी क्या कारण था कि मनीशी शोदिया ने इस रिकमेंडेशन को नहीं माना और होल सेल का काम अपने यारों को अपने मित्रों को दिया और क्या कारण था कि रिटेल का काम बड़ी-बड़ी कमपनियों को दिया ताकि कार्टेल बन सके कि हम तो स्पस्ट रूप से कहते हैं सीना ठोक के कहते हैं मोटा माल मिला रिश्वत खाया और इस कारण से अपने मित्रों को फाइदा पहुंचाया उत्तर दे दीजिए आप दूसरा बड़ा स्पस्ट प्रशन है क्या यह एक्साइज पॉलिशी में कानून नहीं है कि जो अवजूद आपने ठेकेदारों को चुना गलत तरीके से और जो मैनुफैक्चरर्स थे उनसे मोटा कमिशन खाके आपने उनको रिटेलर भी बनाया अर्था उनको रिटेल का काम भी दिया और तो और मैं दो चिठ्थियां आज दिखाता हूं यह चिठ्थियां को आज की च पॉलिसी वॉस्ट्रेकिंगशेप जिस समय यह पॉलिसी अब फ्लोट कर रहे थे और टैंडर इन्वाइट यह दाले गए उस समय की यह चिठ्थी यह चिठ्थी क्या है अर्विंद जी यह चिठ्थी complaint किसके complaint है लोगों ने complaint किया एक्साइज विभाग को complaint किया कि फलानी फलानी कंपनी ब्लैक लिस्टेड है इनको ठेका नहीं मिलना चाहिए नाम लिखा गया है यह चित्थी पच्चीस दस दोजारी किस की है और इसमें स्पर्ष ट्रूप से इंडो स्पिरिट बिविरेज प्राइवेट लिमिटेड का नाम है और उनका जो रिटेल बॉडी है MS खाओ गली रेस्टूरेंट प्राइवेट लिमिटेड का नाम है चित्थी बड़ी है आपके लिए मैं पब्लिक डोमेन में इसे डाल दूँगा आप अध्यान कर लिजेगा अरविन जी मगर मोटा मोटी इस चित्थी में एकसाइज विभाग ने उत्तर मांगा है कि ये बे नियम काम को बंद करना चाहिए आप इन ब्लैक लिस्टेट कंपणी को ठेका कैसे दे रहे हैं इसमें भी एक एन्रिच कंपणी नामक कंपणी है उसमें भी बड़े स्पेश्ट रूप से लिखा गया है कि किस प्रकार से आप बेनियम भाव से बेनियम रूप से नियमों को पाक में रखके आप उन कंपणीयों को ठेका दे रहे हैं जिन कंपणीयों को देना नहीं चाहिए मगर इसके बावजूद के जिवाल जी मनीशी शोदिया जी हम जानना चाहते हैं आपने नियमों का उलंगन क्यूं किया कैसे कि